खेतिया ब्लोक कॉंग्रेस कमेटी ने धरना देकर सौपा ग्यापन केंद्र सरकार द्वारा लागू किये गए क्रिशक्त विरोधी बिलों को वापसी की मांग को लेकर मध्या प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के निर्देश पर ब्लोक कॉंग्रेस कमेटी खेतिया ने भारत के म पहाम हिम राष्ट्रपती के नाम का ग्यापन अध्यक्ष संजे निकुम्ब शेकर भावसार ने उपस्तित कारेकरताओं वा किसानों की उपस्तिती में अतिरिक्त तहसीलदार श्री हुकुम सिंग निकबाल को सौपा ग्यापन का वाचनपूर ब्लॉक कॉंग्रेस कॉंग्रेस कारकरता उपस्तित रहे कॉंग्रेस कारकरताओं ने ग्यापन सौपने के बाद इस आंधोलन में अपनी जान गवाने वाले कृषकों कुषदान जली दी इस दहरान पूर ब्लॉक कॉंग्रेस अध्यक्ष राजेश नहर राजेंद्र टाटिया पाशद अनेल च के सरकार के कानूनों को वापस लेने के लिए ग्यापन माननी राश्पती जी के नाम नायपतसिलदार मोदय को सोपा है नरेंद्र मोदी जी की अडियल सरकार है जो लगातार किसानों के इतनी सारी शहीदी के बाद भी कानून पीछे लेने से तैयार नहीं हो रही है वास्तविक्ता ये है कि क्रशी कानूनों को लेकर व्यापक प्रचार प्रसार जो होगा तब मोदी सरकार के हवा यूँ अपने आप निकल जाने वाली है चाहे वो कांटेक्ट फार्मिंग हो, MSP का मामला हो, सारी बातों को लेकर के सरकार अपने वादों से कहीं भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है MSP Secretary ने Black Congress Committee के माध्यम से अपना ग्यापन प्रस्तुत किया है मानिराश पती जी से हम सब कांटेकर के कारेकरता मांग करते हैं कि जितना जल्दी हो, उतना जल्दी ये सारे कानूनों को वापस लें आज ब्लाक कॉंग्रेस कमिटी ने इस आंदोलन में वो किसान जिनोंने वहाँ रहे करके लगातार आंदोलन को अपना नेतर तो दिया ऐसे शहीद हुए 121 किसानों के प्रति अपनी शृत्दान जेली अरपीत की है। हम सभी ब्लाक कॉंग्रेस के साथी किसान अंदोलन में कॉंग्रेस पार्टी के साथ हैं और हर समय कॉंग्रेस पार्टी किसानों के साथ में हैं। हम सिट्टी बजाकर रेली निकालकर केंद्र और राजे में बैठी गुंगी बहरी सरकार को जगाने का प्रयास किया। हम सभाका आयोजन किया गया जहां मोदी सरकार द्वारा किसानों पर थोपे गए तीनों कानूनों को रद करने की मांग की गई आंदोलन में शाहिद हुए किसानों को दो मिनट का मंडे रक्षरदांजले भी दी गई। करें कि विद्वाण सब्सक्राइब भी जब आप लोग नहीं नागता चाहिए। वो भी पारणी के लोग, यह बार भई पहली भी बहुत चुका हूँ, क्योंकि हम अमारे सारे लोग यही कहते हैं उस समय,